Hello everyone, welcome back. So this is Kiran here. Hotel management system project के Python के लास्ट वीडियो पार्ट में मैं आपका स्वागत करता हूं। अगर आपने hotel management system project in Python की playlist शुरू से देख रहे हो तो मैं आशा करता हूं कि आपको इस प्रोजेक्ट बहुत कुछ सीखने मिला होगा। तो चलिए हम यूट्यूब में जाते हैं। तो आप डायरेक्ट यहाँ पर playlist भी एक्सेस कर सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी बहुत सारे प्रोजेक्ट यहाँ पे बनाए हुए हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से playlist को भी एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे how to create hotel management system project और login system project यानी Python project using Tkinter MySQL database के साथ। आगे भी मैं ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट आपके लिए ले आऊँगा। आपको सिर्फ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो हम जाते हैं यहाँ पे हमारे प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो हमें इस वीडियो में क्या बनाना है, लास्ट वीडियो में तो हमें डिटेल्स पर काम करना है। इस डिटेल पर क्लिक करने के बाद रूम डिटेल्स ऐड करने के लिए हमें एक विंडो पेज ओपन होके आए और वहाँ पे हम फ्लोर और रूम नंबर ऐड कर सके, ठीक है, उस पर काम करना है। तो अगर मैं यहाँ पर बताऊँ आपको, तो यहाँ पे single room, double room, luxury room, ये ऑटोमेटिकली वहाँ से हमें database से कलेक्ट होके आए। Then यहाँ पर भी रूम नंबर यहाँ पर शो हो जाए कॉम्बो बॉक्स में, ठीक है। तो उस पर काम करना है। तो उसी इसी की तरह हमें एक पेज बनानी है, विंडो पेज। तो वीएस कोड में चलते हैं हम, ठीक है, वीएस कोड में आ चुके हैं हम। तो ये अलग प्रोजेक्ट था, ठीक है। तो हमें यहाँ पर एक फाइल बनानी होगी। तो फाइल बनाने के लिए हम यहाँ पे जाए, तो यहाँ पे मैं फाइल का नाम रख देता हूँ डिटेल्स, ठीक है, डिटेल्स डॉट पी वाई। तो ये फाइल बन चुकी है। तो हमें क्या करना है, तो इस रूम से तो सिंपल मुझे क्या करना है, यहाँ का डेटा इस विंडो पेज को कॉपी करना है और सिंपल यहाँ पे जाके पेस्ट करना है, ठीक है। उसके बाद हम जाएंगे नीचे। तो नीचे जाके हमें क्या करना है, लास्ट का जो ऑब्जेक्ट कॉल किया था इसको हमें कॉपी करना है। कॉपी, देन यहाँ पे नीचे आएंगे हम, इंटर दबाएंगे, देन इसके नीचे पेस्ट कर लेंगे। तो मैं हमें यहाँ पे चेंजेस करने होंगे, हमें क्लास का नाम चेंज करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास का नाम रखते हैं डिटेल्स, यहाँ पे डिटेल्स रूम, ठीक है। तो यहाँ पे हम मैंने ऑब्जेक्ट का भी नाम यहाँ पे चेंज कर लिया है, जो क्लास का नाम होगा वही ऑब्जेक्ट का नेम, तो दोनों एक साथ चेंज कर लिए यहाँ पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कंट्रोल एस करके इसको रन करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए हमारी पेज आ चुकी है, विंडो पेज, ठीक। तो हम यहाँ पे टाइटल लेबल लगाएंगे। तो हमें क्या करना होगा, जाएंगे रूम में तो इसके ऊपर जाएंगे तो हमें यहाँ पे उठाना है टाइटल, लोगो और लेबल फ्रेम। तो हम इसको उठाएंगे, कॉपी करेंगे और इसके अंदर जाएंगे, इसके यहाँ पे पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सही से आप देख लीजिए, यहाँ पे इंडेंटेशन एरर आ जाएगा, ये पीछे या आगे जाए तो, ठीक है। तो इसको सही से करना है हमें, कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा टाइटल्स और लेबल्स यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे फ्रेम भी आ चुका है। तो फ्रेम को हमें चेंज करना है, तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमें क्या बनाना है, ठीक है। तो मैं पिछले प्रोजेक्ट में जाऊँगा, ठीक है, तो इसे रन करूँगा यहाँ से, तो ये इस डिटेल पर क्लिक करके दिखाता हूँ आपको। तो इस तरह हमें बनाना है इस पेज को, ठीक है। तो हम इस तरह बनाएंगे, तो इसे क्लोज करूँगा मैं। तो यहाँ पे जाएंगे वीएस कोड में, तो मैं थोड़ी इसकी जो इस फ्रेम की हाइट, वीट और हाइट थोड़ी सी कम कर लेता हूँ, तो इसकी वीट थोड़ी सी बढ़ा लेता हूँ। तो वीट तो फाइव ट्वेंटी कर लेता हूँ, फाइव फोर्टी कर लेता हूँ, ठीक है। और इसकी हाइट थोड़ी सी मुझे कम करनी है तो थ्री फिफ्टी कर लेता हूँ। और इसका नाम चेंज करना है हमें, तो इस पर लिखेंगे हम न्यू रूम ऐड, ठीक है। तो इसको हमें तो यहाँ पे स्पेस देंगे और कंट्रोल एस करेंगे, देखते हैं हमारा फ्रेम कैसे दिख रहा है। ओके, बिल्कुल सही है, न्यू रूम ऐड, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ हम इमेजेस डालेंगे, देन यहाँ पे लेबल्स और एंट्री चाहिए, देन हम यहाँ पे बटन्स बनाएंगे। और यहाँ पे हमें टेबल बनाना है जो कि database से डेटा यहाँ पर शो होगा, ठीक है। तो इसे क्लोज करेंगे और यहाँ पे नीचे हम करेंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेबल्स और एंट्री बनानी है, तो सेम हमें लेबल्स एंट्री बनानी है, तो मैं यहाँ पे नीचे जाऊँगा, कुछ लेबल्स और एंट्री को कॉपी करूँगा, ठीक है। तो इसे कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी, देन यहाँ पे जाऊँगा और इसके नीचे पेस्ट कर लूँगा, ठीक है। तो इसका नाम चेंज करना है सिर्फ हमें, तो फर्स्ट हमें फ्लोर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम चेंज करेंगे, तो यहाँ पे आल्ट दबा के सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम फ्लोर, ठीक है, इससे हटा लेता हूँ, यहाँ पे मुझे फ्लोर चाहिए, तो यहाँ पर भी नाम चेंज कर लेता हूँ लेबल का, फ्लोर। तो यहाँ पे एंट्री में चाहिए हमें फ्लोर, और यहाँ पे कंट्रोल एस करके रन करके देखते हैं तो कैसी एंट्री बनी है हमारी, एंट्री ऑल लेबल, यहाँ पे वेयर कंटेक्ट, ओके। तो यहाँ पे देखिए हमने वे-, टेक्स्ट वेरिएबल डिक्लेयर नहीं किया, तो यहाँ पे हमें इसको भी हटाना होगा, नहीं तो एरर शो कर रहा है। तो इसे हटाएंगे हम और यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ से रन।
अब सही है। तो यहाँ पे देखिए एंट्री फील्ड भी आ चुकी है और यहाँ पर लेबल भी आ चुका है। तो इसी तरह मुझे नीचे भी बनाने होंगे, तो मैं जल्दी जल्दी बना लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे सारे नाम चेंज कर लिए, तो यहाँ पे देखिए, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके यहाँ पर लिख सकते हैं आप। तो मैं कंट्रोल एस करूँगा और यहाँ से रन। तो यहाँ पे देखिए हमारे लेबल्स और एंट्री फील्ड आ चुके हैं, ठीक है। तो हमें नीचे बटन्स बनाने होंगे, तो बटन्स बनाएंगे हम। तो बटन्स बनाने के लिए हम नीचे जाएंगे यहाँ पर और देख लेते हैं यहाँ पर हमने बटन्स कहाँ पर बनाए थे, तो उसी को हमें कॉपी करना है सिर्फ। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे बटन फ्रेम था फर्स्ट और यहाँ पे बटन, तो कॉपी करेंगे और जाएंगे डिटेल्स में और यहाँ पे सिर्फ हमें पेस्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पेस्ट करने के बाद कंट्रोल एस करेंगे। तो इससे पहले हमें क्या करना होगा, इस कमांड को जो हमने फंक्शन लिखे थे इस फंक्शन को हमें हटाना होगा, क्योंकि हमने फंक्शन अभी तक नहीं लिखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम हटाएंगे इसे, ठीक है, सही तरीके से हटाइए, नहीं तो कॉमा या कुछ रह गया तो यहाँ पे एरर शो हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ से रन करेंगे हम, तो यहाँ पे एरर शो कर रहा है। तो क्यों एरर शो कर रहा है देखते हैं, सिंटैक्स एरर, इनवैलिड सिंटैक्स, ठीक है। तो 67 लाइन पर एरर शो कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हमने देखिए जो कोड था इस कोड से बाहर आ गया था रिसेट, और यहाँ पे कंट्रोल एस, अब सही है। तो मगर यहाँ पर जो हमने बटन बनाए थे यहाँ पे शो नहीं हो रहे, क्यों नहीं शो हो रहे देखते हैं। तो हमने कॉपी पेस्ट किया था, यहाँ पर जो बटन फ्रेम था ये लेफ्ट, लेफ्ट लेवल फ्रेम के अंदर है, ठीक है। तो इसकी फ्रेम जो वाई एक्सिस है ये बहुत नीचे है, मुझे इतनी नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ 200, कंट्रोल एस करके यहाँ से रन। तो यहाँ पे देखिए हमारे बटन आ चुके हैं, ठीक है। तो इस बटन को किसी फॉर्मेट में हम लगा सकते हैं, इस फॉर्मेट भी में भी लगा सकते हैं, ठीक है। मगर यहाँ पे सही है, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक टेबल बनाना है, तो यहाँ पर एक टेबल बना लेते हैं हम। चलिए तो वीएस कोड में चलते, तो हमें क्या करना होगा, राइट साइड में एक फ्रेम बनाना होगा। तो मैं यहाँ से एक फ्रेम को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इसी फ्रेम को कॉपी करके यहाँ पे हमें सिर्फ पेस्ट करना है। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे नाम चेंज करना है सिर्फ यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर नाम चेंज करेंगे हम, तो नाम रख देता हूँ मैं शोरूम, ठीक है, शोरूम डिटेल्स। तो उसके बाद हमें क्या करना होगा, थोड़ा सा इसकी एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस को थोड़ा सेट करना होगा। तो एक्स एक्सेस कर लेते हैं 600, देन वाई एक्सेस कर लेते हैं 555 से स्टार्ट कर लेते हैं, और वेट और वेट और हाइट थोड़ी सी कम कर लेते हैं। तो वेट कर लेता हूँ 6, तो यहाँ पे सिक्स हंड्रेड देन इसकी हाइट भी थोड़ी सी मैं कम कर लेता हूँ तो थोड़ी ज़्यादा बढ़ा लेता हूँ, ठीक है? थ्री फिफ्टी तो मैं कंट्रोल एस करके इसे रन करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए, हमारा ये जो लेबल फ्रेम है, यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है? तो इसके अंदर हमें टेबल बनाना है तो हम टेबल बना लेते हैं। तो टेबल बनाने के लिए हमें सीधा क्या करना है तो हमें इसके नीचे इस टेबल में स्क्रॉल बार बनाने होंगे। तो स्क्रॉल बार स्क्रॉल बार बनाने के लिए हम ये इसे कॉपी कर लेते हैं। तो इसको कॉपी करना है सिर्फ़। तो मैं यही से ऊपर से ही कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है? तो यहाँ से लेकर यहाँ तक तो यहाँ तक। और यहाँ पे कॉपी, देन यहाँ पर जाएँगे, पेस्ट करना है सिर्फ़ हमें। पेस्ट करने के बाद हमें क्या चेंजेस करने हैं इसके अंदर? तो यहाँ पे टेबल जो डिटेल्स टेबल है, इसको चेंज करना होगा इस टेबल से, ठीक है? जहाँ पर, यहाँ पर हमने जो नाम लिखा था, इसको चेंज करना है इससे, ठीक है? तो ये इसे कॉपी कर लेते हैं और ये जो डिटेल्स टेबल है जहाँ जहाँ पर उसको चेंज करते हैं, change all records, right click करने के बाद वो आ जाएगा और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है? तो इसको पेस्ट करने के बाद तो हम इसे क्या करते हैं, और एक हमें लेना होगा, ठीक है? अब इस, ठीक है, तो मैं कंट्रोल एस करके इसे रन करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए हमारे स्क्रॉल बार आ चुकी है, ठीक है? तो नीचे ऊपर यहाँ पर एक टेबल भी आ चुका है, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा मगर दिखाई देगा बाद में, ठीक है? तो यहाँ पे हमें स्क्रॉल बार तो दिख रहे हैं, तो इसे क्लोज करेंगे और यहाँ से तो हमें क्या करना होगा, नीचे जो हमने यहाँ पे रूम टेबल लिखे थे, इस हेडिंग से लेकर यहाँ से लेकर नीचे तक यहाँ पर जो पैक किया था यहाँ तक हमें कॉपी करना है, ठीक है? कॉपी करने के बाद यहाँ पर नीचे जाएँगे और यहाँ पे सिंपल पेस्ट करना है। अगर कोई यहाँ पे आगे या पीछे हो हो जाए टेक्स्ट तो इसको हमें सेट करना है, ठीक है? तो सीधा हमें रूम टेबल की जगह जहाँ पर हमने यहाँ पर रूम टेबल लिखा था तो यही रख देते हैं, ठीक है? कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसे कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ से रन करके देखते हैं हमारा टेबल यहाँ पर शो हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे बिल्कुल परफेक्टली हमारा टेबल यहाँ पे शो हो रहा है। इसके हमें क्या करना है, इसमें अंदर हमें नाम चेंज करना है। तो नाम चेंज करते हैं, तो सिंपल हमें नाम चेंज करने के लिए यहाँ पर चाहिए हमें फर्स्ट हमने क्या बनाया था तो ऊपर देख लेते हैं। यहाँ पे फ्लोर, रूम नंबर और रूम टाइप चाहिए, तीन ही वेरिएबल यानी कि तीन ही कॉलम की नाम चाहिए। तो हमें यहाँ पर हटाना होगा जो नहीं है, ठीक है? तो यहाँ पर फर्स्ट चाहिए रूम नंबर, और डमी देना है रूम नंबर, कुछ भी दे सकते हैं यहाँ पर, ठीक है? तो ऐसे नाम चेंज करने हैं तो मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ।
तो मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिया है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पर जो एक्स्ट्रा जे एक्स्ट्रा जो कॉलम नेम थे मैंने हटा लिया है। जो हमें चाहिए floor, room number, room type, उसी उसे ही लिख लिया है। तो यहाँ पे देखिए तीन ही हमें हमें चाहिए, ठीक है, कॉलम नेम। तो यहाँ पर भी floor, room number, room type. तो यहाँ पे हेडिंग शो कराया है उसके बाद मैंने, और यहाँ पे इसकी वीड भी सेट कर ली। उसके बाद मैंने पैक कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वीडियो को पॉज करके लिख लिख सकते हैं, तो देख लीजिए। यहाँ पे कंट्रोल एस करूँगा, यहाँ से रन करूँगा मैं, तो यहाँ पे देखिए हमारे सारे कॉलम्स नेम यहाँ पर शो हो रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी एंट्री फील्ड का डेटा है यहाँ पर ऐड अपडेट डिलीट करेंगे। तो यहाँ पे शो होना चाहिए सारा डेटा, और उसके लिए मुझे एक डेटाबेस में टेबल भी क्रिएट करना होगा। तो चलिए हम डेटाबेस में जाते हैं और वहाँ पे वर्क बेंच में जाते हैं डेटाबेस के, तो वहाँ पर हम टेबल भी क्रिएट कर लेते हैं। तो इसे क्लोज कर लेते हैं। तो MySQL के वर्क बेंच में हम आ चुके हैं। यहाँ पर हम टेबल क्रिएट करेंगे। पहले से हमारा रूम नंबर, रूम और यहाँ पर जो Customer था वो दोनों टेबल यहाँ पर मौजूद है। तो यहाँ पर टेबल पर क्लिक करना है और राइट क्लिक करके क्रिएट टेबल पर यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर हमें टेबल का नाम रखना है, तो डिटेल्स कर देते हैं हम, डिटेल्स, ठीक है। तो यहाँ पे कॉलम नेम देने होते हैं हमें, तो यहाँ पर फर्स्ट देना है हमें फ्लोर, तो यहाँ पे फ्लोर, देन नीचे मैं दूंगा यहाँ पर, तो यहाँ पे हमें रूम नंबर चाहिए, रूम, यहाँ पर रूम नंबर। तो रूम नंबर को मैं प्राइमरी कर दूंगा, तो इसको भी मैं क्या कर लेता हूँ, वेरकर कर लेता हूँ, तो फोर्टी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे हमें रूम टाइप चाहिए, रूम टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे रूम टाइप कर लेता हूँ ऐसे टाइप, ठीक है। तो उसके बाद हमें अप्लाई करना होता है यहाँ पर, तो सॉरी यहाँ पर ना मुझे इसको प्राइमरी नहीं करना है फ्लोर को, ठीक है। और यहाँ पर अप्लाई, और यहाँ पे देखें सारा डेटा हमारा MySQL क्यूरी की तरह आ चुका है। और यहाँ पे अप्लाई करेंगे और यहाँ पर फिनिश। तो मैं इसे क्लोज कर लेता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ हमारा टेबल बन चुका है या नहीं। यहाँ पर देखिए डिटेल्स वाला हमारा टेबल बन चुका है। तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है, इसका स्ट्रक्चर दे सकते हैं, ठीक है। तो इस टेबल में हमें डेटा इंसर्ट करना है, जो भी फ्लोर इंसर्ट करनी होगी। तो वी एस कोड में चलते हैं हम। तो यहाँ पर आने के बाद हम क्या करेंगे, तो नीचे यहाँ पर एक फंक्शन बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फंक्शन बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, सिंपल यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना है हमें, जहाँ पर हमने ऐड वाला फंक्शन लिखा था। तो यहाँ से लेकर हम कॉपी करेंगे नीचे तक जहाँ पर मैसेज मैसेज है, ठीक है। तो कॉपी करना है सिंपल, कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करना है।
ठीक है। तो यहाँ पर देखना है हमें कुछ यहाँ पर इंडेंटेशन एरर ना आ जाए, क्योंकि ये आगे पीछे हो हो जाता है जब भी हम कॉपी करते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पर क्या करना होगा, जो हमने वेरिएबल जो एंट्री फील्ड बनाया था उसके लिए हमें कुछ वेरिएबल भी बनाने होंगे और इस वेरिएबल को हमें चेंज करना होगा, क्योंकि इस यहाँ पर हमें अलग वेरिएबल लिखने होंगे, ठीक है। तो हम ऊपर जाएंगे, तो यहाँ पर जहाँ पर हमने एंट्री फील्ड बनाई हुई थी तो यहाँ पर बनाई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर एंट्री फील्ड भी है, यहाँ पर लेबल भी है। तो हम यहाँ पर जो हमें टेक्स्ट वेरिएबल चाहिए तो यहीं पर टेक्स्ट वेरिएबल बना लेते हैं, ठीक है। तो हमें वेरिएबल बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, सिंपल सेल्फ और वेरिएबल का नाम, तो मुझे किसके लिए चाहिए, फ्लोर के लिए चाहिए, तो फ्लोर, तो कुछ भी वेरिएबल लिख सकते हैं। तो मुझे स्ट्रिंग वेरिएबल टाइप चाहिए, तो स्ट्रिंग वेरिएबल, क्योंकि मुझे कैलकुलेशन परफॉर्म नहीं करना है। तो मैं जल्दी जल्दी यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, यहाँ पर बना लेता हूँ। तो पहले मैं यहाँ पर टेक्स्ट वेरिएबल यहाँ पर डाल लेता हूँ। तो टेक्स्ट वेरिएबल की मदद से हम यहाँ पर स्पेलिंग गलत ना लिखे, नहीं तो सिंटैक्स एरर आ जाएगा। वेरिएबल, ठीक है, इक्वल्स टू सेल्फ डॉट, जो भी वेरिएबल का नाम है यहाँ पर डाल सकते हैं, फ्लोर। तो इसी तरह हमें नीचे भी दो एंट्री और एंट्री फील्ड में डालना है और वेरिएबल बनाना है, तो मैं जल्दी जल्दी बना लेता हूँ। तो मैंने सारे वेरिएबल बना लिए और एंट्री फील्ड में टेक्स्ट वेरिएबल की मदद से वेरिएबल को सेट कर लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये जो टेक्स्ट वेरिएबल मैंने बनाए थे वेरिएबल, ये ऊपर भी लिख सकते हैं आप सबसे ऊपर, और यहाँ पे जो एंट्री फील्ड है उसके ऊपर भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम नीचे जाएंगे, तो नीचे जाने के बाद ऐड में हमें क्या करना होगा, इस वेरिएबल कॉन्टैक्ट को चेंज करना होगा। अगर आपने ये चेंज नहीं किया तो आपको एरर शो करेगा, ठीक है। तो हमें किससे चेंज करना है, जो हमने ऊपर वेरिएबल बनाए थे वेरिएबल फ्लोर से, ठीक है। देन यहाँ पे चेक चेक इन को भी चेंज करना होगा, वेरिएबल रूम टाइप से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये वैलिडेशन के लिए मैंने यहाँ पर सेट कर लिया। तो मुझे इसके बाद हमें नीचे क्या करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो इंसर्ट इनटू है, तो मुझे रूम में तो इंसर्ट नहीं करना है, तो मुझे जो हमने टेबल बनाया था डिटेल्स वाला, तो इसके अंदर सेट करना है, तो ठीक है। तो मैं इसे कॉपी करके पेस्ट कर, कर रहा हूँ, कंट्रोल जेड, तो इसे पेस्ट, ठीक है। तो मुझे वैल्यूज थ्री चाहिए, क्योंकि मुझे थ्री कॉलम में इंसर्ट करना है, ठीक है, तीन ही चाहिए। तो मुझे इस वेरिएबल को हटाने होंगे, तो हटाने के बाद मैं क्या करूँगा, तो यहाँ पर हटाऊँगा इसको, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर चेंज करना है, तो मैं वेरिएबल फर्स्ट फ्लोर करूँगा, तो यहाँ पे फ्लोर आ चुका है। देन यहाँ पे मुझे चाहिए वेरिएबल, तो यहाँ पे रूम नंबर चाहिए, तो रूम नंबर भी आ चुका है। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली सजेस्ट भी करेगा, वेरिएबल मुझे चाहिए last room type, room type, ठीक है। तो इस वेरिएबल को चेंज करना होगा आपको ध्यान से, नहीं तो एरर शो करेगा, ठीक है। तो ये वेरिएबल सेट हो चुका है। तो नीचे जाएंगे हम, अभी तक हमने फेच डेटा वाला फंक्शन नहीं बनाया, तो इसको कमेंट करेंगे, ठीक है। कमेंट करने के बाद हमें क्या करना होगा, रूम बुकड नहीं तो रूम यहाँ पर हमें मैसेज चेंज करना होगा, न्यू रूम यहाँ पे रूम एडेड सक्सेसफुली, ठीक है, सक्सेसफुली। तो ये मैसेज यहाँ पर मैसेज भी सेट कर लिया हमने। तो हमें क्या करना होगा, इस ऐड वाले बटन को कमांड देनी होगी इस बटन में, ठीक है। तो ऊपर जाएंगे हम, ऊपर जाने के बाद यहाँ पर कॉमा करके यहाँ पर कमांड करना है हमें, command equals to self dot add, जो भी हमने फंक्शन लिखा था यहाँ पर, यहाँ पर आना चाहिए, ठीक है। तो हम कंट्रोल एस करते हैं और यहाँ से जो होटल जो मेन विंडो है तो यहाँ से हमें ओपन करना है। तो इसके लिए हमें इसको इंपोर्ट करना होगा डिटेल्स वाले जो भी फंक्शन लिखा था हमने, सॉरी फंक्शन नहीं फाइल लिखी थी। तो इसे इंपोर्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, सिंपल फ्रॉम, ठीक है, डिटेल्स देन इंपोर्ट। तो इंपोर्ट क्या करना है, उसका क्लास करना है। क्ला, क्लास का नाम लिखा था हमने यहाँ पर, तो हमने क्लास का नाम लिखा था डिटेल्स रूम, तो इसे कॉपी कर लेते हैं और इस होटल में जाएंगे और यहाँ पे पेस्ट करें। तो हमें क्या करना होगा, सबसे नीचे जाएंगे यहाँ पर, जैसे हमने फंक्शन बना, फंक्शन बनाया था पिछले जो भी हमने विंडो बनाए थे उसके लिए, तो उसी तरह हमें बनाना होगा और कॉपी करना है इसे और नीचे आना है और यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे पेस्ट करना है। तो इसे सही तरह से लगा लीजिए और इसका नाम चेंज करना है, सिर्फ हमें नाम देंगे हम, तो डिटेल्स रूम कर लेता हूँ, ठीक है, जस्ट ये फंक्शन है। तो इसके बाद हमें तो हमें यहाँ पर जो क्लास लिखी थी ऊपर, तो यहाँ पर तो इसे यहाँ पर डालनी होती है। तो हम यहाँ पर आएंगे नीचे, ठीक है, तो यहाँ पर पेस्ट करना है और कंट्रोल एस करके इसे रन करेंगे यहाँ से, तो ये ओपन हो चुका है। अगर यहाँ से मैं ओपन करूँ डिटेल्स पेज को, तो यहाँ पे नहीं हो रहा है, देखते हैं क्यों नहीं हो रहा है। ओके सॉरी, तो इस फंक्शन को हमें बटन में कॉल करना होगा, कमांड देनी होगी। तो ऊपर जाते हैं, तो जहाँ पर हमने हमारे बटन है डिटेल्स वाला, तो सिंपल यहाँ पे कमांड लिखना है, कमांड, तो यहाँ पे कमांड आएगा इक्वल्स टू सेल्फ डॉट जो डिटेल्स फंक्शन बना था details room, then control S करके इसे रन करके देखते हैं हम। ओके परफेक्ट, ये रन हो चुका है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे हम डिटेल्स में, तो यहाँ पे देखिए हमारी पेज ओपन होके आ रही है। तो हमें क्या करना है इसमें, अभी ये सारा डेटा हमें ऐड करना है यहाँ पर database में, देन इस टेबल में शो करना है। तो उसको हम करते हैं, तो इसे क्लोज कर लेता हूँ और यहाँ पे हम जाएंगे डिटेल्स में। डिटेल्स में जाने के बाद हम देख लेते हैं यहाँ पर जो हमने ऐड फंक्शन लिखा था वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो हमने सही लिखा है, ठीक है। तो कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ से रन करेंगे हम यही से, ठीक है। तो कुछ ऐड करके देखते हैं डेटा, तो फ्लोर नंबर वन कर देता हूँ, ठीक है। रूम नंबर कर देता हूँ one hundred one, room type single, ठीक है। तो ऐड करते हैं हम, तो यहाँ पे थोड़ी सी हमारी जो मैसेज है थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका है, रूम एडेड सक्सेसफुली हो चुका है, मैसेज आ चुका है। तो हम इसे क्लोज करेंगे और database में जाएंगे तो देख लेते हैं यहाँ पर फ्रेश रिफ्रेश मार के, तो यहाँ पे देखिए हमारा डेटा यहाँ पे शो हो रहा है और ऐड हो चुकी है रूम। तो हमें यहाँ पे शो नहीं हो रहा अभी तक डेटा, तो यहाँ पे, यहाँ पे तो यहाँ पर शो कराने के लिए हमने फेच किया था डेटा पिछले वीडियो में, तो फेच करना होता है डेटा, तो हम इसे क्लोज करते हैं और फेच कर लेते हैं। तो हम रूम में जाएंगे और यहाँ से जो फेच वाला डेटा है इस फंक्शन को कॉपी करना है, कॉपी देन इस डिटेल्स में आ जाएंगे और यहाँ पे सही तरीके से जो ऊपर वाला फंक्शन है उसी लाइन में हमें पेस्ट करना है। देन मुझे यहाँ पे चेंज करना है जो हमारे टेबल का नाम है, तो टेबल का नाम हमें ऊपर से ही कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी देन यहाँ पे मुझे पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर देख लेते हैं जो हमारा टेबल है तो सही यही है, तो वही टेबल होना चाहिए, नहीं तो एरर शो करेगा, ठीक है। तो हमने देख लेते हैं यहाँ पर कुछ अलग ना हो जाए, तो सही सही, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस फेच डेटा को यहाँ पे हमने कमेंट कर लिया था तो इसे हटाना है। उसके बाद हम ऊपर जाएंगे और यहाँ पर हम फेच करेंगे data, self dot fetch data, तुरंत टेबल में भी ऐड हो जाए डेटा, और कंट्रोल एस करेंगे और इसे रन करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारा डेटा यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जब भी कर्सर लेके जाऊँ तो ये सारा डेटा हमें इस एंट्री फील्ड में दि-, दिखना चाहिए, तो इस पर भी काम करेंगे। तो गेट कर्सर पर काम करना होगा। तो पिछले हम, हमने यहाँ पर जो इस फंक्शन पर काम किया था, ठीक है, तो उसी को कॉपी करना है हमें। इसे क्लोज करेंगे और यहाँ पे जाएंगे रूम में, तो यहाँ पे गेट कर्सर नाम से फंक्शन लिखा है, तो इसे कॉपी करना है सिर्फ हमें, कॉपी देन इसके अंदर जाना है और यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद देख लीजिए यहाँ पर इंडेंटेशन एरर ना शो हो जाए, इसी लाइन में आना चाहिए ये फंक्शन, ठीक है। तो इस जो भी हमने वेरिएबल लिखे इसको डिलीट करना है हमें, ठीक है, क्योंकि हमने नई वेरिएबल डालने हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे हम इसको कॉपी कर लेते हैं, इस वेरिएबल को कॉपी, देन यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पे और नीचे इसको सेट करना है हमें, तो इससे मैं पीछे ले लेता हूँ, ओके। तो यहाँ पे इस फॉर्मेटिंग में और इसे हमें हटाना है। तो हमें यहाँ पर गेट नहीं करना है, हमें सेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेट करेंगे, तो सेट करना है हमें रो नंबर से, तो रो फर्स्ट जीरो से आएगा। देन यहाँ पर भी हमें क्या करना है, तो कॉपी पेस्ट करते हैं सिर्फ हम यहाँ पर कॉपी पेस्ट और यहाँ पर भी पेस्ट, तो यहाँ पर वन आएगा और यहाँ पे टू आएगा, ठीक है। तो इससे हम ओके परफेक्ट। तो गेट कर्सर में क्या होता है, हमें बाइंड करना होता है इसे, ऊपर जाएंगे यहाँ पे टेबल के पास, ठीक है, तो इसके नीचे तो हमने यहाँ पर बाइंड किया था टेबल में, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। तो इस कर्सर को हमें बाइंड करना होता है टेबल के साथ, तो इसको कॉपी करते ले, कॉपी कर लिया है हमने और यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद जो फंक्शन लिखा था यहाँ पे फंक्शन लिखा है, इसे कॉल करना नहीं है, हमें सिर्फ फंक्शन लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ पे रन करेंगे। ओके परफेक्ट। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए जो हमारा डेटा था इस टेबल में, तो यहाँ पर भी शो हो रहा है। तो ये ऐड बटन पर भी काम कर लिया। अगर मैं यहाँ पे फिर से ऐड करूँ तो यहाँ पे देखिए something went wrong, duplicate entry one zero for key details primary. तो ये डबल जो रूम है, हमने ऑलरेडी रूम वन नंबर ऐड किया था, ओके रूम नंबर ऐड किया था, उस रूम, रूम नंबर से फिर से ऐड नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे चेंजेस करूँ टू, ठीक है, और यहाँ पे सिंगल की जगह लिख लो डबल और यहाँ पे ऐड करो तो रूम एडेड सक्सेसफुली, तो यहाँ पर रूम ऐड हो चुके हैं, ठीक है। तो हमें अपडेट डिलीट रीसेट पर भी काम करना होगा, तो इसे क्लोज कर लेता और यहाँ पर जाऊँगा मैं, तो इसके नीचे हमें अपडेट, अपडेट पर काम करना है, ठीक है। तो अपडेट पर काम करने के लिए हम नीचे जाएंगे और अपडेट फंक्शन को हमें कॉपी पेस्ट करना है। तो यहाँ से लेके नीचे मैसेज तक, ठीक है, इसे कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से यहाँ तक पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर इंडेंटेशन एरर ना आ जाए, ठीक है। तो हमें इस वेरिएबल को चेंज करना होगा क्योंकि इस, इस टेबल में ये, ये वेरिएबल नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए हम चेंजेस करेंगे, फ्लोर करते थे वेरिएबल फ्लोर, तो यहाँ पे फ्लोर हो गया। यहाँ इसके बाद हम यहाँ पे अपडेट पर क्या करेंगे, रूम, रूम की जगह डिटेल होना चाहिए यहाँ पर, तो यहाँ पर कॉपी करेंगे हम यहाँ से जो टेबल का नाम है पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो कॉलम नेम लिखे थे यहाँ पर यही कॉलम नेम देने होते हैं, तो मैं जल्दी से लिख लेता हूँ यहाँ से। तो फर्स्ट मुझे यहाँ पर देना होगा, देख लेते हैं फ्लोर, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लोर आएगा, तो मैं जल्दी जल्दी लिख लेता हूँ आगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपडेट वाली सारी क्यूरी लिख ली है, तो देख लीजिए यहाँ पर जो हमने कॉलम नेम लिखे थे MySQL में यहाँ पे लिखा है। लास्ट में रूम नंबर से मैं अपडेट करने वाला हूँ, तो यहाँ पर लास्ट में लिखा है, और यहाँ पर भी नीचे मैं वेरिएबल डिक्लेयर कर, कर लिया है, जो रूम नंबर था वो लास्ट में डिक्लेयर किया है, ठीक है। उसके बाद मैंने नीचे क्या किया है, fetch self dot fetch data किया है, जो कि तुरंत अपडेट होने के बाद, अ, टेबल में हमारा डेटा शो होना चाहिए। देन यहाँ पर मैंने मैसेज दिया है update new room detail has been update successfully, ठीक है। तो इतना करना है हमें। देन ऊपर जाना है जहाँ पर हमारे बटन्स है, तो यहाँ पे बटन्स है कमांड यानी कि अपडेट वाला, तो यहाँ पे हमें कमांड देना है, command equals to self देन फंक्शन का नाम अपडेट, ठीक है। तो उसके बाद हमें कंट्रोल एस करेंगे, देन इस यहाँ से रन, ठीक है। तो यहाँ पर हम अपडेट करके देखते हैं। तो यहाँ से अपडेट करेंगे हम, डबल की जगह लग्जरी लिख लेता हूँ मैं, और यहाँ से मैं फ्लोर नंबर टू कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अपडेट, तो new room details has been update successfully. तो यहाँ पर देखिए हमारा जो रूम डिटेल्स है यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। तो ये तो काम हो गया। और डिलीट और रीसेट पर करेंगे हम, तो इसे क्लोज करेंगे और नीचे जाएंगे। तो यहाँ पर तो हम देख लेते हैं यहाँ पर हमने कहाँ पर लिखा था रीसेट वाली और डिलीट वाली क्यूरी। तो यहाँ पर डिलीट वाली क्यूरी है, तो इसे कॉपी करेंगे, देन यहाँ पर जाएंगे, इस फंक्शन को इस लाइन में पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो हमें यहाँ पर क्या चेंजेस करने हैं सिर्फ, तो यहाँ पर ना हमें सिर्फ टेबल का नाम चेंज करना है। तो टेबल का नाम था डिटेल्स, कॉपी करेंगे ऊपर से, यहाँ पर पेस्ट, और यहाँ पे हमें कहाँ किससे डिलीट करना है, ठीक है। तो डिलीट हमें रूम नंबर से करना है, तो यहाँ पे रूम नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर रूम नंबर का हमें वेरिएबल लिखना होगा, ये चेंजेस करना होगा कॉन्टैक्ट वाला। तो यहाँ पर वेरिएबल, यहाँ पे रूम, तो यहाँ पे रूम नंबर, ठीक है। तो ऊपर देख लेता हूँ मैं यही है या गलत है, तो सही है, ठीक है। तो ये देख लीजिए वेरिएबल, नहीं तो ये गड़बड़ हो जाएगा, अलग वेरिएबल आप डिक्लेयर करेंगे तो, ठीक है, तो ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो डिलीट क्यूरी ये बरोबर है डिलीट फ्रॉम डिटेल्स, इस टेबल का करना है हमें वेयर रूम नंबर से, ठीक है। तो नीचे जाएंगे हम, तो ये बिल्कुल सही है, ओके। तो हम कंट्रोल एस करेंगे और ऊपर जाके मुझे कमांड देनी होगी जिस बटन में, यानी कि डिलीट बटन में। तो सिंपल यहाँ पे command equals to self dot M delete function लिखा था हमने, तो यहाँ पे एम डिलीट, तो यहाँ पे क्यों नहीं आ रहा है, देखते हैं हम एम, तो यहाँ पे हमें फंक्शन शो नहीं हो रहा, देखते क्या एरर आया है नीचे। तो यहाँ पे ओके, तो यहाँ पे देखिए वहाँ पे हमें सजेस्ट भी नहीं कर रहा था क्योंकि यहाँ पे इंडेंटेशन एरर है, ये आगे है इस लाइन से, तो ये सेम लाइन में होने चाहिए सारे फंक्शन। तो हम ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे, तो यहाँ पे कमांड देनी है हमें, command equals to self dot M delete. तो यहाँ पे देखिए सजेशन करेगा आपको, कंट्रोल एस और यहाँ से रन करेंगे हम। तो यहाँ पे सिन इनवैलिड सिंटैक्स, ओके। तो यहाँ पे ना, ओके, तो हमने गलत लिखा है, यहाँ पे कमांड डबल हो चुकी है, यहाँ पे देखिए।
तो यहाँ पे रिपीटेशन में आ चुका है, कंट्रोल यस, और यहाँ से हम रन करेंगे, ठीक है। तो हम डिलीट करके देखते हैं इस रूम नंबर को, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है do you want to delete this customer, तो इस मैसेज को हमें चेंज करना है, करेंगे हम, और येस करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिलीट हो चुका है, ठीक है। तो ये डिलीट बटन पर भी हमने काम कर लिया, तो इसे क्लोज करेंगे। कुछ मैसेजेस में चेंजेस करना है हमें, नीचे जाता हूँ मैं, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ओके, तो यहाँ पे तो जहाँ पे हमारा मैसेज था do you want to delete this customer की जगह हमें रूम, रूम डिटेल्स, ठीक है। तो जहाँ पे हमने मैसेज लिखे थे, सिर्फ हमें मैसेज यूज़र को शो कराने के लिए यहाँ पे चेंजेस करना है। तो यहाँ पे प्लीज़ इंटर मोबाइल नंबर की जगह फ्लोर नंबर, ठीक है। तो मैसेज चेंज करने हैं सिर्फ हमें, तो यहाँ पे न्यू करना था मुझे, ये न्यू हो गया, न्यू रूम एडेड सक्सेसफुली। तो यहाँ पे ठीक है, तो मुझे रीसेट पर काम करना है, ठीक है। तो यहाँ पे रूम में जाऊँगा और यहाँ पे रीसेट वाला कॉपी करना है। तो कॉपी से पहले मैं क्या करूँगा, ऊपर से लूँगा, तो जहाँ पे हमने रीसेट सेट वाले, हमें सिर्फ वेरिएबल को सेट करना है कि रीसेट में, तो हमें सिंपल यहाँ पे आएंगे और डिफाइन रीसेट यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे डेटा रीसेट डेटा, देन यहाँ पे सेल पास करेंगे और नीचे क्या करेंगे, जो वेरिएबल लिए थे हमने यहाँ पर पेस्ट कर लिया। तो पेस्ट यहाँ पे सेट करना है हमें ब्लैंक टेक्स्ट से, ठीक है। तो इसे हटा लेते हैं और यहाँ पे डाल लेते हैं ब्लैंक टेक्स्ट और इसे कंट्रोल एस करेंगे और ऊपर जाएंगे हम। तो यहाँ पे रीसेट में यहाँ पे कमांड देनी होगी हमें, तो यहाँ पे कमांड इक्वल्स टू सेल्फ, तो यहाँ पे सेल्फ डॉट रीसेट डेटा, ठीक है, कंट्रोल एस और यहाँ से रन करेंगे हम। तो ये रन हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ और रीसेट पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे सारा डेटा हमारा रीसेट हो रहा है। तो कुछ हम फ्लोर भी ऐड करेंगे, तो वन फ्लोर पे हमें रूम नंबर वन जीरो जीरो टू से मिलेगा, देन यहाँ पे डबल रूम से, ठीक है, और यहाँ पर ऐड करेंगे हम, तुरंत ऐड हो रहा है, न्यू रूम एडेड सक्सेसफुली। तो यहाँ पर मुझे चाहिए वन से यहाँ पर थ्री करेंगे और यहाँ पे मुझे लग्जरी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ऐड, तो मुझे यहाँ पे डुप्लेक्स चाहिए और यहाँ पर हमें रूम नंबर करते हैं फोर, तो यहाँ पर ऐड, अगर यहाँ पे मैं टू करूँ, टू से यहाँ पे टू ज़ीरो ज़ीरो वन, यहाँ पे आएगा सिंगल, ठीक है, और ऐड। तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं ऐसे हम कितने सारे जितने चाहिए उतने। यहाँ पे टू और यहाँ पे डबल डबल, तो यहाँ पर ऐड, ठीक है। तो ऐसे ही हम रूम ऐड करेंगे। इस रूम को हमें शो कराना है, तो कहाँ पे मैं अगर यहाँ से रन करूँ मेन विंडो से, ठीक है, तो यहाँ पर ये customer वाला हो गया। Customer वाले से हम यहाँ पे रूम में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें शो कराना है, यहाँ पे सिंगल रूम या डबल रूम, इस कॉम्बो बॉक्स में वो आ, आ, जो हमारे रूम टाइप थे यहाँ पे शो होना चाहिए। Then यहाँ पे अवेलेबल रूम्स, यहाँ पे कॉम्बो बॉक्स जैसे सेम शो होना चाहिए। तो ये दो चीज़ें हमें शो करानी है यहाँ पर। तो वहाँ उस database से यहाँ पर शो कराने के लिए हमें क्या करना होगा, तो हम जाएंगे वीएस कोड में, तो हमें रूम में जाना होगा यहाँ पे जहाँ पे हमने रूम अवेलेबल लिखा था एंट्री फील्ड, ठीक है। तो ऊपर जाएंगे और यहाँ पे देख लेते हैं कहाँ पे है, check in check out room type, then यहाँ पे रूम नंबर, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पे हमने क्या लिखा था, text room available entry field लिखी थी। तो मुझे कॉम्बो बॉक्स चाहिए, कॉम्बो बॉक्स ऐसा, ठीक है, इस तरह, ठीक है। मैं इसे ही कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ से इस एंट्री फील्ड को कमेंट कर लेता हूँ, ठीक है। कुछ बात नहीं, इसे हम बाद में हटा लेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे ऊपर वाला और इसको हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो आल दबा के यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, तो इसे चेंज करेंगे हम रूम नंबर से, ठीक है। तो रूम नंबर से हमने चेंज कर लिया। तो हमें यहाँ पर चेंजेस क्या करना होगा अभी, तो यहाँ पे, ठीक है, तो हमें इसके ऊपर यहाँ पे database क्रिएट करना होगा। Database क्योंकि मुझे डिटेल्स इस टेबल से, यानी कि मैं यहाँ पर रन करूँ तो यहाँ पर ऑलरेडी रन है, ठीक है। तो अगर मैं इसे क्लोज करूँ और यहाँ पर क्लिक करूँ तो ये डेटा हमें शो कराना है, अदर टेबल में है, ठीक है, अदर विंडो में और अदर टेबल में है। तो हमें क्या करना होगा, तो यहाँ पर, तो ठीक है, यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें database क्रिएट करना होगा। तो मैं सिंपल यहाँ पे जाऊँगा जहाँ पे हमारा database यहाँ पर क्रिएट है, सिंपल हमें इसे कॉपी करना है, तो इसको तो हमें फेच करना है डेटा, तो मैं ये यही से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। कॉपी, then यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पर सिंपल हमें पेस्ट करना है, ठीक है। क्या चेंजेस करना है मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो इतना काम हो गया हमें। तो हमें क्या करना है, फेच क्या करना है हमें, तो यहाँ पे फेच करना है, रूम नंबर फेच करना है। तो रूम नंबर हम यहाँ पे कॉलम लिखेंगे जो हमने database में लिखा था रूम नंबर। तो यहाँ पे देखिए तो इसका, इस कॉलम का नाम लिखना है, तो यहाँ पर जाएंगे फ्रॉम डिटेल्स, इस टेबल्स में, टेबल में से हमें डेटा चाहिए रूम नंबर, ठीक है। हम फेच करेंगे रोज में, इस, इस वेरिएबल में सारा डेटा फेच करेंगे रूम नंबर वाला, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर फेच ऑल किया, इस, इसके बाद ये सारा डेटा रोज में आ चुका है, तो हम इसको हटा देंगे, ठीक है। तो ये ऑलरेडी था, तो ये डेटा हम यहाँ पे शो कराएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे रोज, ठीक है। तो यहाँ पे आना चाहिए रोज, तो यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारा डेटा इस वैल्यूज में शो हो जाएगा कॉम्बो बॉक्स में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने स्पेलिंग मिस्टेक लिखे थे, यहाँ पर देखिए, नहीं तो एरर शो हो जाएगा, क्योंकि हमने जो कॉलम का नाम था यहाँ पे रूम नंबर है, ठीक है, तो वही होना चाहिए यहाँ पर, नहीं तो एरर शो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे रूम, तो कंट्रोल एस करेंगे और मेन विंडो से हम रन करेंगे, तो यहाँ से रन, ठीक है। तो यहाँ से रन हो चुका है। अगर मैं इसे बड़ा करूँ और यहाँ पर सॉरी डिटेल्स पे नहीं, रूम में जाओ, तो देखिए यहाँ पर हमारे रूम टाइप्स यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ी सी गलती हो चुकी है। तो देखते हैं हमने कुछ टेक्स्ट वेरिएबल यहाँ पे हमने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है टेक्स्ट वेरिएबल में। तो यहाँ पे रूम में जाएंगे, तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे को यहाँ पे रो नंबर जो है हमें चेंज करना है, तो हमें करना है इसे फोर, क्योंकि ये जो है ऊपर वाला ही हमने कॉपी किया था, इसीलिए रो नंबर फोर में ये सारा डेटा हमारा शो हो रहा था, ठीक है, ठीक है। और हमें और एक चेंजेस करना है, टेक्स्ट वेरिएबल जो है हमारा जो ऊपर वाला कॉपी किया था उसी में स्टोर हो जाएगा, तो हमें इसको चेंज करना होगा। तो टेक्स्ट वेरिएबल हमें जहाँ पे यहाँ पर लिखा था रूम अवेलेबल, इसको कॉपी करना है, ठीक है। हमने यहाँ पर कमेंट भी कर लिया, तो इसको कॉपी करके यहाँ पे डालेंगे, ठीक है, अब सही है। तो हमें क्या करना है, कंट्रोल एस करना है, सिर्फ कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ से रन, तो मैं यहीं से रन करके दिखा रहा हूँ आपको। और यहाँ पे देखिए रूम अवेलेबल में यहाँ पे सारा डेटा हमारा यहाँ पर शो हो रहा है, तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। तो इसी तरह चाहिए मुझे, और यहाँ पे डेटा शो हो रहा है। तो इसकी तरह यहाँ पे रूम टाइप है, इसमें भी हमारे जो रूम टाइप हमने लिखे थे यहाँ पर शो होनी चाहिए, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, सिर्फ यहाँ पर क्लोज करूँगा मैं, और सिंपल जो database है हमारा यहीं से कॉपी होगा और ऊपर जाएंगे हम, ठीक है। तो इसके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट करने के बाद मुझे क्या यहाँ पर क्या चाहिए, तो यहाँ पे मुझे सेलेक्ट के बाद मुझे यहाँ पर दिखाऊंगा आपको रूम टाइप, तो इस कॉलम को मुझे कॉपी करना है और सही से यहाँ पर डालना है, ठीक है। तो ये, ये डेटा सारा इस रोज की जगह मैं नाम चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, आईडी कर लेता हूँ मैं, तो नहीं तो ठीक है, सही है। तो यहाँ से हटाऊँगा मैं इसको और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आईडीई को डाल दूँगा, ठीक है। इस वेरिएबल में सारा डेटा मेरा यहाँ पे आ जाएगा, जो भी हमारा रूम टाइप्स है। देन मुझ मैं यहाँ पे कॉम्बो बॉक्स में शो कराऊंगा इस वेरिएबल की मदद से, ठीक है। तो ये सही है। तो जहाँ पे मैंने यहाँ पर, कहाँ पर ये सही है, ठीक है। तो मुझे कंट्रोल एस करना है सिर्फ। देन मैं यहाँ से रन करूँगा मेन विंडो से और यहाँ से रन, ठीक है, अब सही है। अगर मैं यहाँ पे रूम पर क्लिक करूँ तो यहाँ पर दिख रहा होगा आपको जो भी हमने single room, double room, luxury, duplex, single, double यहाँ पे शो हो रहे हैं। यहाँ पर क्यों शो शो हो रहे हैं? अगर फर्स्ट रूम देखो मैं यहाँ पर नंबर वन डबल जीरो वन, तो यहाँ पर ये, ये सिंगल रूम है, ठीक है। अगर यह डबल रूम है तो डबल रूम यहाँ पर वन डबल जीरो टू, ठीक है, इस नंबर की है, ठीक है। तो हम डुप्लेक्स के लिए भी एक डेटा इंटर करेंगे। तो जाते हैं वीएस कोड में, तो वीएस कोड में हमें रूम में जाना है और लास्ट में यहाँ पर लिखे थे हमने ये जो बटन्स यानी कि इलिप्स कंडीशन है, तो इसे हमें कॉपी करना है, सिर्फ कॉपी करके नीचे आना है और यहाँ पे हमें पेस्ट करना है, ठीक है। तो सही से यहाँ से इंडेंटेशन लगाना है। देन हमें क्या करना है, यहाँ पे सिंगल रूम की जगह डुप्लेक्स लिखना है, डुप्लेक्स, ठीक है। डुप्लेक्स के बाद यही हम यहाँ पे रेट थोड़ी सी चेंजेस करेंगे, तो यहाँ पे चेंजेस और यहाँ पे कर लेते हैं हम चेंजेस, ठीक है। तो हमें यहाँ पर कुछ दूसरा नहीं करना है। अगर मैं यहाँ यहाँ पर लंच की जगह कुछ भी कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट करो, ब्रेकफास्ट, ठीक है। तो स्पेलिंग सही से होनी चाहिए, जहाँ पर हमने अंदर जो ब्रेकफास्ट लिखा था वही होनी चाहिए, नहीं तो आपको एरर शो करेगा। यहाँ पर पेस्ट, कंट्रोल एस करूँगा। अगर मैं यहाँ पे मेन विंडो से रन करूँ, इसे क्लोज करके, तो यहाँ से रन और यहाँ से, तो यहाँ पे कुछ वैलिडेशन यानी कि इनवैलिड सिंटैक्स बोल रहा है, ठीक है, देख लेते हैं हम। तो रूम में जाएंगे तो ठीक है, यहाँ पे थोड़ा आगे है, तो थोड़ा यहाँ पे, तो इस लाइन में, इसी लाइन में होना चाहिए, नहीं तो एरर शो करेगा आपको भी। कंट्रोल एस और यहाँ से रन करके देखता हूँ पहले, तो ये हो रहा है, ठीक है। तो ये हमें सिंटैक्स एरर बोल रहा, बोल रहा था, क्योंकि ये जो हमारी इंडेंटेशन है सेम होनी चाहिए, नहीं तो अलग से हमें एरर शो करेगा। कंट्रोल एस, अब हम होम विंडो से रन करेंगे यहाँ से। अगर यहाँ पे मैं देखो, यहाँ पर customer डिटेल्स कुछ डाल दूँ, एक customer नेम मीना, ठीक है। तो यहाँ पे मदर नेम डालो मैं इसका सीना, सॉरी यहाँ पे मेल फीमेल, ठीक है। पोस्ट कोड ऐसे डाल दो, देन मोबाइल नंबर डालो मैं इसका, ठीक है। ईमेल डाल दो Meena at the rate dummy डाल रहा हूँ मैं, जी मेल डॉट कॉम। तो ये इंडियन है, ठीक है। इसका आधार कार्ड नंबर डालते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे आधार कार्ड बारह नंबर का होता है। ओके, एड्रेस दिल्ली, दिल्ली की है, then add, okay customer has been added. तो यहाँ पे मीना ऐड हो चुके हैं। इस मीना का हम नंबर कॉपी करेंगे, कॉपी, देन इसे क्लोज कर लेता हूँ मैं, रूम में जाऊँगा और इस, इसके नाम की रूम बुक करूँगा। पहले देख लेता हूँ ये मीना ऐड है ये नहीं हमारे Customer डिटेल्स में। तो यहाँ पे देखिए मीना का सारा डिटेल्स यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। तो उसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं मीना को। मीना को ऐड करेंगे तो आज की डेट डाल लेते हैं जीरो टू। तो यहाँ पर कैलेंडर भी हम सेट कर सकते हैं, मगर थोड़ा सा लेंथ लेंथली हो जाता कोड हमारा, तो इसीलिए मैं नहीं डाला हूँ। अगर आपको डालना है तो डाल सकते हैं यहाँ पे कैलेंडर, ठीक है। तो यहाँ पर कॉपी, देन यहाँ पर पेस्ट। तो हम मीना रहने वाले, ओके, तो यहाँ पे डेट्स मुझे वन डालनी थी और यहाँ पे डालनी थी टू, ठीक है। कुछ भी डाल सकते हैं आपकी मर्जी। तो मैं यहाँ पे, जहाँ पे मैंने कोड क्या लिखा था डुप्लेक्स के लिए मैं देख लेता हूँ, सिंगल ही रूम, ठीक है। ब्रेकफास्ट के लिए डुप्लेक्स बुक किया था, तो यहाँ पे जाएंगे हम, तो यहाँ पे डुप्लेक्स, ठीक है। तो डुप्लेक्स वन डबल ज़ीरो फोर के लिए है। मील में मुझे चाहिए ब्रेकफास्ट, तो यहाँ पे ब्रेकफास्ट, यहाँ पे फास्ट, ठीक है। तो यहाँ पे बिल कैलकुलेट करेंगे हम, तो यहाँ पे देखिए सारा बिल हमारा कैलकुलेट होके आ रहा है और नंबर ऑफ डेज भी कैलकुलेट होके आ रहे हैं, ठीक है। तो चाहे तो आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, ठीक है, प्रिंट भी कर सकते हैं यहाँ पर प्रिंट बटन लगा के। तो इस पर मैं काम नहीं करने वाला हूँ, तो आप कर सकते हैं, आप कर लीजिए। तो अगर मैं यहाँ पर ऐड करूँ तो यहाँ पे देखिए रूम बुक हो चुकी है। तो मीना की रूम बुक हो चुकी है डुप्लेक्स वाली, और उसका बिल भी थर्टी वन डेज का इंडियन रुपीज़ में सोलह सौ यानी कि one double six eight point seven nine ये बिल जनरेट हो, हो चुका है। इस लॉग आउट फंक्शन पर भी काम करना है। देन अगर मैं यहाँ पे हमें लॉगिन, लॉगिन विंडो भी लगानी है, लॉगिन बटन से हम यहाँ पे इस प्रोजेक्ट में लॉगिन करेंगे तो उस लॉगिन विंडो पे लगा, लगाएंगे हम। तो चलिए इसे क्लोज करते हैं। तो वीएस कोड में आ, आ जाऊंगा मैं, यहाँ पे आया हूँ। देन मुझे क्या करना है, लॉगिन बटन जो लॉगिन फंक्शन लिखा था मैंने यहाँ पर मैंने पेस्ट कर लिया है जो हमने फाइल लिखी थी, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि लॉगिन बटन कैसे बनाते हैं, यानी कि लॉगिन फंक्शन या लॉगिन पेज कैसे बनाते हैं, मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर वीडियो डाल दिया है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर हमें क्या करना है, तो सिंपल हमें इंपोर्ट करना है। तो इंपोर्ट हमें जो होम पेज है हमारी होटल वाली, इसे इंपोर्ट करना है। तो हम फ्रॉम करके इंपोर्ट करेंगे, फ्रॉम होटल। तो यहाँ पे आपको सजेस्ट भी करता जाएगा। देन होटल में हमें इंपोर्ट करना है इसका क्लास। क्लास देखिए यहाँ पर क्लास कौन सा है हमारा, hotel management system. तो इसे कॉपी करेंगे हम और यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। तो हम नीचे जाएंगे तो मैं आपको बताता हूँ। तो नीचे यहाँ पे जो लॉगिन है, ठीक है, तो लॉगिन फंक्शन है, इसके नीचे जाएंगे और इसके अंदर यहाँ पे देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे जो if open main यानी ग्रेटर जीरो वन, यहाँ पे हमें ओपन करना है, ठीक है। तो इसे मैं हटा लेता हूँ। देन यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है सेल्फ न्यू विंडो, यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि यही लिखना है, मगर टॉप लेवल ये बाय डिफ़ॉल्ट फंक्शन होता है इसके अंदर, इसको टॉप लेवल से सेल्फ डॉट रूट में ओपन करना है, ठीक है, ये लिखना है हमें। उसके बाद हम क्या करेंगे, सेल्फ डॉट ऐप, यहाँ पर भी कुछ भी लिख सकते हैं आप, जस्ट वेरिएबल बस। तो इसके बाद हमें यहाँ पर जो हमने क्लास लिखा था उस क्लास को हमें कॉल करना है यहाँ पे, ठीक है। तो हमने ऊपर इंपोर्ट किया था वही क्लास है। उसके बाद self dot new window, new window means यहाँ पर जो हमने लिखा था इस वेरिएबल को हमें इसमें डालना है। तो हम कंट्रोल एस करेंगे और इस लॉगिन पेज से जो हमारी विंडो है होम विंडो यानी कि hotel management system project open करके देखते हैं। इसे क्लोज करूँगा मैं और यहाँ से ओपन करूँगा, ठीक है, रन, दैट्स फैंटास्टिक, यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमने यूज़र नेम या पासवर्ड बनाया था, मैंने ऑलरेडी बनाया है, जो कि ये पेज ऑलरेडी बनी हुई है, ठीक है। तो इसे हमें यूज़र नेम है मेरा K at the rate one two three यानी कि वन टू थ्री, देन आप पासवर्ड डालेंगे वन टू थ्री, ठीक है। तो ये मैंने स्टार लगाया हुआ है यानी कि अनविजिबल, ठीक है। तो हम लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा एक्सेस ओनली एडमिन, ठीक है। तो यस मैं एडमिन हूँ, यस। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो होम विंडो पेज है मैं hotel management system का, यहाँ पे रीडायरेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो इसे मैं बड़ा कर लेता हूँ, देन यहाँ पे ओपन करके देखता हूँ कुछ ओपन हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ओपन हो रहा है, तो मैं इसे क्लोज करूँगा। यहाँ पे रूम, तो रूम में भी ओपन हो रहा है, ठीक है, ये भी परफेक्ट है। देन यहाँ पे डिटेल्स, तो यहाँ पे डिटेल्स भी यहाँ पे बराबर काम कर रहे हैं, तो ये भी परफेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे लॉग आउट और रिपोर्ट पर काम करना है, तो रिपोर्ट पर आप कर लीजिए, रिपोर्ट में आप कुछ भी डाल सकते हैं। रिपोर्ट की जगह आप यहाँ पर डेवलपर लिख सकते हैं, डेवलपर की डिटेल्स, आपकी डिटेल्स डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस पर आपको काम करना है। मैं लॉग आउट पर काम करके दिखाता हूँ आपको। तो लॉग आउट पर क्या काम करेंगे हम, लॉग आउट जब भी करूँ मैं यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारी जो लॉगिन विंडो है वहाँ पर रिडायरेक्ट होना चाहिए। तो मैं इसे क्लोज करूँगा, तो यहाँ पर जाऊँगा मैं और यहाँ पे मुझे क्या करना है, यानी कि होटल में, होटल में जाएंगे, यहाँ पर नीचे, नीचे हम एक फंक्शन बनाएंगे डिफाइन, ठीक है। तो यहाँ पे लॉग आउट नाम से बनाता हूँ, लॉग आउट ठीक है, यहाँ पे सेल्फ पास करेंगे, देन नीचे आएंगे तो यहाँ पे सेल्फ डॉट रूट, तो रूट को हमें डिस्ट्रॉय करना है, सिंपल, ठीक है। तो हमें इस Logout को हमें कॉल करना होगा उस बटन में Logout वाले, तो ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे हमें कमांड देनी होगी, command okay equals to self dot, जो भी फंक्शन लिखा था हमने यहाँ पर लिखना है Logout। कंट्रोल एस करेंगे, अगर मैं इससे ओके, अगर फिर से मैं रन करूँ लॉगिन वाले पेज से, अगर यहाँ से रन करूँ परफेक्टली रन हो रहा है। अगर यहाँ से मैं यूज़र नेम डालूँ के at the rate one two three, then यहाँ पे पासवर्ड डालो वन टू थ्री और यहाँ पे लॉगिन करो, तो देखिए हमारा जो पेज है यहाँ पर ओपन हो चुका है। अगर यहाँ से मैं Logout करूँ तो देखिए ये Logout होके जा रहा है। जो हमारी विंडो है होम वाली यानी कि hotel management system वाली, ये डिस्ट्रॉय हो रही है। तो ये परफेक्टली हमने वर्क कर लिया है। अगर यहाँ पे देखिए ये भी हमारी जो लॉगिन वाली पेज है इस पर भी काम हो रहा है, ठीक है। तो फॉरवर्ड भी पासवर्ड कर सकते हैं यहाँ से। मैंने ऑलरेडी ये बताया, बताया हुआ है कि ये कैसे बनाया जाता है। सिर्फ हमने यहाँ पर क्या किया है, पाइपलाइन किया है जो कि इसमें एक्सेस दिया है, ठीक है। तो ये परफेक्टली हमारा वर्क हो चुका है, हमने hotel management system project perfectly बना लिया है। आशा करता हूँ कि आपने भी ये प्रोजेक्ट बहुत अच्छे से इंजॉय किया होगा और ये प्रोजेक्ट आपने परफेक्टली बनाया होगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट मैं आगे आपके लिए ले आऊँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट में। Thank you.